जिस दिन भारत के पहले chief of army staff Bipin Rawat का अंतिम संस्कार हो रहा था, उसी दिन मौके का फायदा उठाते हुए M P S R D C Bipin Rawat के साले यशवर्धन की जमीन पर बुलडोजर चला रहा था। ऐसे ही आरोप दिवंगत सी डी एस बिपिन रावत के साले यशवर्धन ने अपनी फेसबुक पोस्ट में लगाए थे और इसी से जुड़ा एक वीडियो भी जारी किया था।
अंतिम यात्रा में हम लोग बैठे थे, जा रहे थे बरार चौक। अचानक एक फ़ोन आया हमारे पास। फ़ोन में ये बताया गया कि जो ज़मीन आपकी आपके निज निवास राजाबाग के बगल से जो हाईवे निकल रही है, उस पर शासन के द्वारा उनको आदेशित किया गया है कि बिना किसी मुआवजा के, बिना किसी नोटिफिकेशन के वो हमारी ज़मीन को एक्वायर कर रहे हैं, ले रहे हैं। हमने उनसे कहा कि जब तक आप हमको मुआवजा नहीं देंगे तब हमारी ज़मीन आप कैसे ले सकते हैं। तो उन्होंने कहा साहब हम लोग को आदेशित हुआ है कि वहाँ पर आप तुरंत जो है रोड का काम चालू करें और अगर आपके द्वारा या आपके किसी भी प्रतिनिधि के द्वारा अगर काम में बाधा उत्पन्न किया जाता है तो स्थानीय सोहागपुर के थानेदार साहब को आदेशित कर दिया गया है कि वो आपके या आपके प्रतिनिधियों के ऊपर तत्काल कार्रवाई भी कर सकते हैं। ये सुन करके बहुत हम अचरज में रह गए। इस दुख की घड़ी में जब हमारे जीजा जी, हमारी बहन इस दुनिया में नहीं रह गए, हमारे ऊपर का आशीर्वाद नहीं रह गया, इस ऐसी घड़ी में क्या ज़रूरत थी, क्या जल जल्दी थी शासन को, प्रशासन को, बिना मुआवजा दिए, बिना कुछ किए, जब वो जानते हैं कि मैं यहाँ पे हूँ, सी डी एस हाउस में हूँ, मैं दिल्ली में हूँ, तो इस वक्त का क्या फ़ायदा उनको मिलेगा, क्या उनको लाभ मिलेगा।
जब यशवर्धन का ये पोस्ट और वीडियो वायरल हुआ तो प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने निर्देश दिए कि पुलिस किसी भी तरह का कोई कदम उनकी जानकारी के बगैर ना उठाए।
दो हज़ार पंद्रह में उनकी ज़मीन का जो नेशनल हाईवे बन रहा है बुढ़ार में, उसके लिए अर्जन किया गया था और दो हज़ार सोलह में इनको जीरो दशमलव आठ तीन आठ हेक्टेयर का दो करोड़ चौदह लाख सतहत्तर हज़ार अट्ठासी रुपये का मुआवजा मिल चुका है। और इनके हाईवे के बाजू में एक स्लिप रोड है, उसका दशमलव जीरो पाँच छः हेक्टेयर के लिए थ्री ए के अंतर्गत भूअर्जन की कार्रवाई के लिए नोटिफिकेशन हो चुका है। मैंने स्वयं यशवर्धन सिंह जी से बात करी और उनसे जो समाधि के संबंध में बात की तो उन्होंने बताया और हमने मौका भी दिखवाया है अपने तहसीलदार साहब और आर आई से, तो वो समाधि जो है वो बीच में विस्थापित हो चुकी है, उसके ऊपर से अभी रोड बन रही है और रोड काफ़ी आगे की स्टेज तक उसका काम शुरू हो चुका है। वो एक पेड़ों का इशू बता रहे हैं कि कुछ पेड़ थे जिसका कि उनको मुआवजा नहीं मिला है, तो वकील के माध्यम से उन्होंने उसको रिप्रेजेंट भी कर दिया है एस डी एम कोर्ट में।
ये सही नहीं है। आप देख सकते हैं ये जहाँ पर ये समाधि स्थल है, ये हम वी यू पी बना रहे हैं इसके बीच में है और इस ज़मीन का अधिग्रहण किया जा चुका है। यहाँ पर ज़मीन का अधिग्रहण किया जा चुका है और ये काम लगभग डेढ़ महीने पहले से शुरू हुआ है। आप देख सकते हैं ये रोड जो यहाँ पर निर्माण करें लगभग डेढ़ महीने पहले शुरू किया है, आज शुरू नहीं किया है। तो ये उस साइड आप देखेंगे, मतलब हमारे रोड के लेफ्ट साइड पे वहाँ पर कुछ ज़मीन इनकी आती है, उसकी अधिग्रहण की प्रक्रिया चालू है, उसका थ्री ए का नोटिफिकेशन किया जा चुका है, आगे प्रक्रिया चल रही है।
मगर क्या ये सच्चाई है? The sootr ने इसकी पड़ताल की तो खुलासा हुआ कि हाईवे के लिए यशवर्धन की जमीन का अधिग्रहण किया गया था और अधिग्रहित जमीन के लिए यशवर्धन को दो दशमलव एक चार करोड़ रुपए का मुआवजा पहले ही दिया जा चुका है। जहां तक उन्होंने फेसबुक पोस्ट में समाधि और पेड़ों की बात की है तो समाधि तो विस्थापित हो चुकी है और पेड़ों का मसला एस डी एम कोर्ट में लंबित है। यानी तस्वीरें और जिला प्रशासन के अधिकारियों के बयान तो बता रहे हैं कि सब कुछ नियम और कायदे के मुताबिक किया गया है। यानी इस पड़ताल से इतना तो साफ हो रहा है कि यशवर्धन सिंह ने जो आरोप लगाए थे वो पूरी तरह से सच नहीं है। तो सवाल तो यही उठता है कि क्या यशवर्धन सिंह ने मौके का फायदा उठाकर ज्यादा मुआवजे के लिए जिला प्रशासन को ब्लैकमेल करने की कोशिश की?